हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर कुछ प्री प्रोसेसिंग के स्टेप्स पढ़े थे, मैं वो आपको दिखाता हूँ। ये वो वाले स्टेप्स हैं, अगर आप गौर करें तो यहाँ पे data preprocessing के अंदर आपके पास data cleaning थी, ठीक है। फिर आपके पास डेटा इंटीग्रेशन है। यहाँ पे डेटा इंटीग्रेशन के अंदर हमने डेटा इंटीग्रेट करना सीखा है, किस तरीके से कॉन्कैटिनेशन हमारे पास आ गई, और हमारे पास सेकंड हमने क्या किया, चीज़ों को मर्ज किया। तो ये दो इंटीग्रेशन की हमने टाइप्स देख ली। अब हम डेटा के जो डुप्लीकेट्स हैं उनको रिमूव करना हमने कल भी देख लिया था, आज दोबारा से भी देख सकते हैं, बट I think कल वाला लेक्चर जो था that was enough कि जब डेटा डुप्लीकेट होता है तो उसमें से एक चीज़ को कैसे रखना है by dropping duplicates. D F dot dot drop duplicates आप करके उनको रन कर सकते हैं, डॉट ड्रॉप डुप्लीकेट्स, कल जो हमने काम किया था, ठीक है। और उसके लिए हमने क्या किया था मैं आपको दिखा देता हूँ एक झलक कल वाली नोटबुक की। तो हमने इनकंसिस्टेंसीज के अंदर ये चेक करें, ये हमने एक डेटा फ्रेम बनाया था और ये इसके अंदर इस तरीके से डुप्लीकेट वैल्यूज आ गई थी। तो हमने क्या किया, D F dot drop duplicates लगा के नेम की बेस पे जो डुप्लीकेट्स आ रहे थे वो हमने रिमूव कर दिए थे। तो data preprocessing का ये स्टेप हमने यहाँ पे ऑलरेडी कर लिया हुआ है। और उसके बाद जो हमारे पास अगला स्टेप था that is आपके पास डेटा कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन भी यही चीज़ होती है कि डेटा को आप इकट्ठा करते हैं अगर आपके पास दो या दो से ज़्यादा डेटा फ्रेम्स होते हैं, ठीक है, कंसोलिडेट आप उसको करते हैं। तो इसके लिए भी सेम मर्जिंग मेथड है, कॉन्कैटिनेशन मेथड है, और इस तरीके से आप लेफ्ट टू राइट मर्ज कर सकते हैं, अप टू डाउन मर्ज कर सकते हैं। इसी तरीके से इनर लेवल में आप मर्ज कर सकते हैं, यानी कि जो डेटा की कीज़ हैं उसकी बेस पे करें, और इसी तरीके से आप कॉन्कैटिनेशन आप कर सकते हैं कॉलम्स की और रोज़ की। सो ये कंसोलिडेशन उसी के अंदर आ जाता है। Now the third step is called data transformation. अब हम डेटा ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ चलेंगे और डेटा ट्रांसफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। इसके अंदर आप स्केलिंग भी देखते हैं, नॉर्मलाइजेशन भी देखते हैं। There are many methods of scaling, many methods of normalization, और इंशाल्लाह हम वन बाय वन इन सभी मेथड्स को देखने वाले हैं, ठीक है। तो इससे अगले लेक्चर के अंदर मैं आपको डेटा को ट्रांसफॉर्म करना बताऊंगा।